Backflip एक एडवांस्ड और थोड़ा खतरनाक मूव है, इसलिए इसे करने से पहले अपने साथ में एक ऐसे एक्सपीरियंस्ड स्पॉटर को रखें जो आपके शरीर के पहली बार पूरा घूमने पर होने वाले मोशन के साथ आपके शरीर को गाइड कर सके। साथ ही गलती से गिरने की वजह से सिर पर चोट पड़ने से बचाए रखने के लिए एक सॉफ्ट मैट पर खड़े हो जाएँ। जब आपका स्पॉटर तैयार हो, तब अपने पैरों को कंधे के बराबर चौड़ाई पर फैलाकर खड़े हो जाएँ और अपनी आर्म्स को अपने सिर के ऊपर तक ले जाएँ। अपने घुटनों को स्क्वाट में मोड़ लें। अपनी आर्म्स को नीचे लेकर आएँ, फिर तेजी से अपनी आर्म्स को वापस सिर के ऊपर स्विंग करें। जब आप अपनी आर्म्स को स्विंग करें, तब जितना ऊँचा हो सके उतना ऊँचा कूदें। एक बार आप जमीन से ऊपर पहुँच जाएँ, फिर अपने पैरों को अपनी छाती से टिकाने के लिए अपनी कोर को एंगेज करें और पीछे की तरफ घूमने के लिए मोमेंटम या गति का इस्तेमाल करें। फाइनली अपने पैरों को छाती से हटा लें और अपने मुड़े हुए घुटनों और उठी हुई छाती के साथ ग्राउंड पर लैंड करें।